नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। अगर राजनीति में जीत न मिले तो सामाजिक परिवर्तन के लिए सत्ता का उपयोग नहीं किया जा सकता, न देश के लिए, न समाज के लिए, न व्यक्ति के लिए। इसीलिए जीत जरूरी है। जिस तरीके से जीत मिले इसके लिए कोशिश करनी चाहिए। संगठन की मजबूती, लोगों पर निर्भरता की कमी और नेता अपने हार्ड कोर डिसीजन के लिए जाने जाने चाहिए। यही काम भारतीय जनता पार्टी के अंदर चल रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह दोनों मिशन 2024 पर लगे हैं, लेकिन उससे पहले जो 2023 में विधानसभा चुनाव होना है उसके ऊपर भी ध्यान देना है और इसलिए पीएम मोदी भी मैदान में उतरे हैं। एक दिन में दो दो जगह पर रैलियां कर रहे हैं, यानी मध्य प्रदेश भी पहुंचते हैं और राजस्थान भी पहुंचते हैं। लेकिन इस बीच एक बड़ा फैसला पीएम मोदी और अमित शाह ने लिया है और जिस तरीके से अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव की तैयारी चल रही है, उसमें 5 राज्यों के 8 बड़े भारतीय जनता पार्टी के नेताओं को साइड किया गया और उसके लिए जरूरी है, क्योंकि अगर सारे नेताओं को खुश करने के लिए काम किया जाए तो फिर भारतीय जनता पार्टी का हाल भी Congress की तरह होगा। जिस तरीके से Congress ने कई नेताओं को ढोया, लंबे समय तक ढोया, चाहे उसकी लोकप्रियता हो या ना हो, चाहे पब्लिक में वो अट्रैक्ट कर सके या ना कर सके, या फिर वो चाहे तो किसी भी तरीके से सांसदी या फिर विधानसभा का चुनाव जीतने के लायक भी न रहे, लेकिन उनकी एक विशेषता होनी चाहिए और वो है सोनिया गांधी, राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, यानी नेहरू गांधी परिवार का चापलूस होना चाहिए। यही उनकी विशेषता हो, जैसे केसी वेणुगोपाल आजकल है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी में ऐसा नहीं होता है। अगर आपने अपना परफॉर्मेंस नहीं दिखाया तो आपको धीरे-धीरे साइड किया जाएगा। और यहां तो एक झटके में पीएम मोदी ने 5 राज्यों के 8 बड़े नेताओं को साइड किया है। उसमें सबसे पहला राज्य जो है, अभी चुनाव होना है, और वो है राजस्थान और मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़। 3 राज्यों की बात करें तो मध्य प्रदेश में जिस तरीके से अमित शाह ने प्लान बनाया, पीएम मोदी ने लगातार मध्य प्रदेश पर ध्यान देना शुरू किया और केंद्रीय नेतृत्व ने अपने नियंत्रण में वहां के विधानसभा कैंडिडेट को भी तय करना शुरू कर दिया है। इससे संकेत मिलता है कि हस्तक्षेप शिवराज सिंह चौहान का नहीं है, उन्हें सीएम का फेस इस बार नहीं बनाया गया है। और पीएम मोदी बार-बार कह रहे हैं, चेहरा नहीं बल्कि कमल का फूल देखो। अगर कमल के फूल से आपको खुशी मिलती है तो आप हमें नेतृत्व करने वाले को ध्यान में रखकर वोट दें और किसी भी दूसरे स्तर के नेताओं के बारे में न सोचें। भारतीय जनता पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व जो फैसला लेगा वो देश के हित में होगा, समाज के हित में होगा, आप लोगों के हित में होगा। इसीलिए बार-बार ये बात कही जा रही है। मध्य प्रदेश में दो लिस्ट भारतीय जनता पार्टी ने जारी की। पहली लिस्ट में उनचालीस नेताओं का जो उम्मीदवार बनाए जाने हैं उनका नाम दिया गया और दूसरी लिस्ट जो जारी की गई है उसमें भी उनचालीस नेताओं का नाम ही है। लेकिन ये दूसरी लिस्ट चौंकाने वाली है, क्योंकि इस लिस्ट में जिन लोगों का नाम है उसके बारे में शिवराज सिंह चौहान को भी पता नहीं था। ये भारतीय जनता पार्टी के शिवराज सिंह चौहान के करीबी नेताओं का मानना है कि हम लोगों को कोई जानकारी नहीं थी इस लिस्ट में कुछ नेताओं के नाम के बारे में, क्योंकि ये चौंकाने वाला इसलिए है कि यहां पर जो उनचालीस कैंडिडेट की लिस्ट जारी की गई है उसमें से सात सांसद हैं। सात सांसद जो अभी वर्तमान में सांसद हैं उसमें से उन सात सांसदों में तीन तो केंद्रीय मंत्री हैं, यानी प्रहलाद पटेल, कुलस्ते और तीसरा नाम नरेंद्र सिंह तोमर का है। तीन केंद्रीय मंत्री को विधानसभा का चुनाव के मैदान में उतारना एक बड़े चौंकाने वाली बात है, जिससे Congress के खेमे में एक तरीके से हड़कंप मच गया है। और शिवराज सिंह चौहान को भी ये लगने लगा है कि अब हम उस तरीके से सीएम कैंडिडेट बनकर नहीं उभरेंगे। इनको भी नहीं पता था कि इन लोगों को चुनावी मैदान में उतारा जाएगा, लेकिन इसके पीछे एक स्ट्रेटजी है। एक केंद्रीय मंत्री विधानसभा चुनाव लड़ते हैं तो वो पूरे जिले के सात आठ विधानसभा क्षेत्रों को कवर कर सकते हैं, अपने नहीं बल्कि अपने आसपास के क्षेत्रों में भी। उसी तरीके से अगर एक सांसद चुनाव लड़ते हैं तो वो भी अपने जो लोकसभा क्षेत्र है उसमें कम से कम उनका जो अपीयरेंस होगा, उपस्थिति होगी, उससे बड़ा प्रभाव पड़ेगा। और चूंकि पिछले विधानसभा चुनाव में शिवराज सिंह चौहान के नेतृत्व में ही मध्य प्रदेश का चुनाव लड़ा गया था, लेकिन हुआ क्या था, भारतीय जनता पार्टी कुछ अंकों से पीछे रह गई। दो सौ तीस सदस्यीय विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी को एक सौ नौ सीटें मिली थी, जबकि Congress एक सौ चौदह सीटें ले आई थी। हालांकि Congress ने सरकार बनाई बसपा के समर्थन से, निर्दलीय के समर्थन से, और वो सरकार ज्यादा दिनों तक चली नहीं। पंद्रह महीने के अंदर ही सरकार गिर गई, क्योंकि Congress के अंदर ऐसे कलह मचता है हर राज्यों में कि वहां पर साथ में मिलकर सरकार चलाना मुश्किल हो जाता है। मलाई भी खानी है, साथ में कुछ विरोध भी है, गुटबाजी भी है, और वही गुटबाजी वहां पर सिंधिया ने तैयार किया और सिंधिया के गुट को जो तवज्जो नहीं दिया जा रहा था उसी का परिणाम था सरकार गिर गई। लेकिन हार तो हुई, भारतीय जनता पार्टी हारी और शिवराज सिंह चौहान को जब फिर से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी तो सीएम तो बनाया गया, लेकिन इस चुनाव में उस फैक्टर को देखा जा रहा है कि इतने लंबे समय से जो सीएम है क्या उनके अंदर फिर से ये काम किया दिया जाए, जिम्मेदारी दी जाए। इसलिए मोदी शाह एक्टिव हैं मध्य प्रदेश को लेकर, क्योंकि ये सिर्फ विधानसभा का सवाल नहीं है, मध्य प्रदेश की 29 लोकसभा सीटों का भी सवाल है और जिसमें भारतीय जनता पार्टी को पिछले 2019 के लोकसभा चुनाव में 28 सीटें मिली थी, एक सीट केवल Congress जीत पाई थी, कमलनाथ के बेटे नकुलनाथ की सीट थी वो। लेकिन इस बार 28 सीटों पर कब्जा तो करना ही है, 29वां सीट भी Congress से छीननी है और इसीलिए भारतीय जनता पार्टी ने ये रणनीति बनाई है और धीरे-धीरे उस रणनीति को इंप्लीमेंट करने के लिए केंद्रीय टीम एक्टिव है और जो भी बड़े नेता हैं मध्य प्रदेश के सबको चुनावी मैदान में उतारा जाएगा। लोकसभा के सांसद, राज्यसभा के सांसद, मंत्री और उन कार्यकर्ताओं में से किसी को चुनकर जो कि अपने क्षेत्र में बेहतर काम किए हैं। मध्य प्रदेश के बाद एक और जगह है जहां चुनाव होना है, वो है राजस्थान, जहां पीएम मोदी पहुंचे। लेकिन पीएम मोदी ने एक संकेत दिया कि अब जो परंपरागत तरीके से आज गुटबाजी में फंसे हुए हैं उस वसुंधरा राजे सिंधिया को साइड कर दिया गया है। जब पीएम मोदी सभा में पहुंचे तो उससे पहले कई नेताओं ने भाषण दे दिए थे, उनका जुटान था। उसमें से अर्जुन राम मेघवाल भी थे, गजेंद्र सिंह शेखावत भी थे और कुछ और नेता भी थे, जिसमें राज्य के नेता थे और केंद्रीय मंत्री तो ये दो राजस्थान के हैं ही। लेकिन वसुंधरा राजे उस समय तक नहीं आई थी, वो इंतजार कर रही थी पीएम मोदी आएंगे तभी मंच पर आएंगे। लेकिन हुआ क्या, पहले तो सब लोगों ने अपने अपने भाषण दे दिए, लोगों को बता दिया कि पीएम मोदी आने वाले हैं। लेकिन पीएम मोदी आए तो वसुंधरा राजे भी आए, लेकिन वसुंधरा राजे उस मंच से भाषण नहीं दे पाए। जब पीएम मोदी ने बोला तो उन्होंने संकेत दे दिया राजस्थान में चुनाव होना है। गहलोत पर उन्होंने जो बातें कही भ्रष्टाचार की, शून्य पर आउट करने की, वो तो अलग है, लेकिन पार्टी के अंदर चल रही गुटबाजी को लेकर भी संकेत दिया कि भारतीय जनता पार्टी चुनाव लड़ती है, कोई व्यक्ति चुनाव नहीं लड़ता है। ये हमारी संगठन की मजबूती है और कमल के फूल को देखो। और ये जो बात थी वो राजस्थान की सियासत में एक और हलचल पैदा करने वाली थी, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने इस बीच अर्जुन राम मेघवाल या गजेंद्र सिंह शेखावत, ओम बिरला, अश्विनी वैष्णव ऐसे लोगों को वहां मैदान में भी उतार दिया है। स्थानीय नेता भी हैं, कार्यकर्ता भी हैं और किसी व्यक्ति को चेहरा नहीं बनाया गया है। लेकिन पीएम मोदी के बाद सीपी जोशी ने एकमात्र भाषण दिया, जो राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं, और इसलिए यह संकेत मिल गया कि अब वसुंधरा राजे का दाल नहीं गलने वाला है। अगर वो सीधे तरीके से संगठन के साथ काम करने के लिए तैयार होती हैं तो उन्हें बाद में जिम्मेदारी क्या दी जाएगी वो बता दिया जाएगा, केंद्र में लाया जाएगा ये भी बता दिया जाएगा। लेकिन अगर वो गुटबाजी करती रहती हैं तो फिर उनका भी वही हश्र होगा जो भारतीय जनता पार्टी के कई और नेताओं का हुआ जिन्होंने विद्रोह किया, शत्रुघ्न सिन्हा जैसे लोगों का, कीर्ति झा आजाद जैसे लोगों का, या फिर यशवंत सिन्हा जैसे लोगों का। कई ऐसे नाम हैं भारतीय जनता पार्टी के अंदर रहे हैं और उन्होंने गुटबाजी की, विद्रोह किया और वो आज राजनीति से लगभग आउट हो चुके हैं। ये राजस्थान के अलावा छत्तीसगढ़ में भी चुनाव होना है और वहां भी पूर्व मंत्री जो मुख्यमंत्री पूर्व हैं डॉक्टर रमन सिंह, उनको भी साइड किया गया है, उनको भी बहुत ज्यादा तवज्जो नहीं दी जा रही है। नेताओं, कार्यकर्ताओं, संगठन के लोगों का काम में इन्वॉल्व किया जा रहा है, केंद्रीय टीम पहुंची हुई है, लेकिन डॉक्टर रमन सिंह अभी सीएम के फेस नहीं हैं और ना होंगे, क्योंकि वहां भी पीएम मोदी के चेहरे पर चुनाव लड़ा जाएगा। उसी तरीके से पश्चिम बंगाल में जो बड़े नेता हुआ करते थे दिलीप घोष, उनको भी साइड किया गया है, उनको, उनको इंस्ट्रक्शन दिया गया है, ऐसा निर्देश दिया गया है कि आप जो बेकार की बातें करते हैं उस पर लगाम डालिए। आप पूर्व प्रदेश अध्यक्ष रह चुके हैं, वहां पर आपके नेतृत्व में चुनाव लड़ा जा चुका है, आप बहुत ज्यादा सफल नहीं हो पाए, इसलिए अब कम से कम इस तरह का बयान मत दीजिए जिससे भारतीय जनता पार्टी को नुकसान हो। बार-बार यह बात मत कहिए कि वहां पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने वाली है, यहां तो ममता बनर्जी के इतने विधायक टूटने वाले हैं। ये सारे जो सपना दिखाने वाली बातें हैं वो हकीकत में नहीं होती है और लोग इस पर विश्वास नहीं करते हैं, हमारी विश्वसनीयता कमजोर होती है। इसलिए आप थोड़ा सा चुप्पी साधे रहिए। अपने क्षेत्र जो मेदिनीपुर का इलाका है वहां पर आप संगठन को मजबूत कीजिए, आगे लोकसभा चुनाव की तैयारी कीजिए, विधानसभा चुनाव की तैयारी कीजिए। उसी तरीके से इनके अलावा एक और राज्य है, बड़ा राज्य है बिहार, जहां पर भारतीय जनता पार्टी की नजर इस बार टिकी हुई है। जिस तरीके से बिहार में सियासी परिवर्तन हुए हैं, बदलाव हुए हैं और गठबंधन सहयोगी अदले बदले गए हैं, उससे वहां पर स्थितियां बदल गई हैं और इसलिए बिहार के कुछ नेताओं को भी साइड किया गया है। उसमें सुशील मोदी का भी नाम है। सुशील मोदी को तो पहले ही केंद्र में लाया गया, लेकिन ये जो ज्यादातर बयानबाजी करने की बात है उनको थोड़ा सा इंस्ट्रक्शन दिया गया है इस बात के लिए कि संयम रखिए, और चुनाव आने का इंतजार कीजिए। कभी-कभी स्ट्रेटजी बदलती है, रणनीति बदल जाती है और उस बदले हुए रणनीति में वो पुराने आपकी बातों का जिक्र किया जाता है। इसलिए ज्यादा एग्रेसिव, उग्र होने की जरूरत नहीं है। इंतजार कीजिए और वही बयान दीजिए जो भारतीय जनता पार्टी के लिए अनुकूल हो, अच्छी हो, और आगे हमारे किसके साथ गठबंधन होंगे, क्या होंगे, उसको प्रभावित नहीं करना चाहिए। उसी तरीके से रविशंकर प्रसाद भी हैं, पूर्व केंद्रीय मंत्री, उनकी भी एक्टिविटी ऐसी ही थी जिसके कारण उन्हें भी साइड किया गया। और राजीव प्रताप रूढ़ी, नंदकिशोर यादव ऐसे दो और नेता हैं भारतीय जनता पार्टी के जो एक्टिव रहते थे, उनको भी साइड किया गया है। मतलब इन पांच राज्यों के आठ बड़े नेताओं पर गाज गिरी है, इनको साइड किया गया है अभी। और रणनीति जो बनाई जा रही है इन सारे राज्यों में, क्योंकि ये सारे राज्य जो हैं लोकसभा के लिए भी महत्वपूर्ण हैं। पश्चिम बंगाल में बयालीस लोकसभा की सीटें हैं, बिहार में चालीस लोकसभा की सीटें हैं और मध्य प्रदेश में उनतीस और राजस्थान में पच्चीस लोकसभा की सीटें हैं। और इन सब जगहों पर भारतीय जनता पार्टी को अपना जोर लगाना है। जहां पश्चिम बंगाल में सीटें बढ़ानी है, बिहार में पहले वाली स्थिति में आनी है, क्योंकि दो हज़ार चौदह के चुनाव में तो भारतीय जनता पार्टी को वहां बाईस लोकसभा की सीटों पर जीत मिली थी। छह सीटें दिया गया था किसे? छह सीटें दिया गया था रामविलास की पार्टी लोक जनशक्ति पार्टी को, उस पर भी जीत हुई थी। तीन सीटें जो आज कुशवाहा भारतीय जनता पार्टी के साथ आए हुए हैं, उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी को दी गई थी, वो भी जीत हुई थी, यानी इकतीस सीटों पर जीत हुई थी। और nitish kumar को केवल दो सीटों पर संतोष करना पड़ा था। राजद चार सीटें जीती थी, Congress दो सीटें जीती थी। लेकिन दो हज़ार उन्नीस में जिस तरीके से जदयू के साथ भाजपा का गठबंधन हुआ, भारतीय जनता पार्टी सत्रह सीट जीत पाई। हालांकि लोक जनशक्ति पार्टी को छह सीटें मिल गई, सोलह सीटें जदयू को ही मिल गई, लेकिन nitish kumar पर भरोसा नहीं है, फिर से पलटे हैं। दो से चौदह लाने में भारतीय जनता पार्टी का योगदान है, पीएम मोदी का योगदान है। लेकिन अब दो हज़ार चौबीस की बारी है, इसके पहले जो गठबंधन बदलेंगे, नए सहयोगी बनेंगे, उन सारे मामलों को साथ में देखना है। इसलिए इन बड़े नेताओं को चेतावनी दी गई है, साइड किया गया है और आगे कुछ और नेताओं को साइड किया जाएगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी में काम करना है, रहना है तो परफॉर्मेंस दिखाना पड़ेगा। परफॉर्मेंस नहीं दिखाए तो फिर आप बड़े नेता नहीं कहलाओगे, बल्कि आपका कद फिर छोटा हो जाएगा। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लाते रहें। धन्यवाद।